जय हिंद फ्रेंड्स। तो हम आपकी लेकर आए हैं प्री बोर्ड परीक्षा 2024 एग्जामिनेशन क्लास टेंथ सब्जेक्ट हिंदी का क्वेश्चन पेपर। ये क्वेश्चन पेपर अगर आप प्री बोर्ड परीक्षा देने जा रहे हैं और अगर आप बोर्ड परीक्षा 2023-24 देने जा रहे हैं तो ये क्वेश्चन पेपर आपकी प्रैक्टिस के लिए इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है। यही क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में दिखने वाले हैं, यानी कि ऐसे ही अगर आप प्रैक्टिस करते हैं, इन क्वेश्चन पेपर की प्रैक्टिस करते हैं तो आपका बोर्ड एग्जाम 100% अच्छा जाएगा। क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चंस आपको बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलते हैं। इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आपके बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से और प्री बोर्ड के एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट हैं। तो एक एक क्वेश्चन को आपको अच्छे से देखना है, उन क्वेश्चंस को आपको अच्छे से याद कर लेना है। ऐसे ही क्वेश्चन पेपर्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ में वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सके, जिससे आप अपडेटेड रह सकें। तो सबसे पहले हमको यहाँ पर 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिलते हैं जो आपको ओ एम आर शीट पर भरने होते हैं। क्या करने होते हैं? ओ एम आर शीट पर आपको भरने होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देखेंगे, इसके बाद हम लोग धीरे-धीरे सारे क्वेश्चंस को पढ़ेंगे और समझेंगे किस प्रकार क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, क्या भूलूं क्या याद करूं के लेखक हैं? हरिवंश राय बच्चन, भगवती चरण वर्मा, पांडे बेचन शर्मा उग्र, रामविलास शर्मा। तो क्या भूलूं क्या याद करूं, तो ये किसकी है? ये है हरिवंश राय बच्चन की है। किसकी है? हरिवंश राय बच्चन की है। तो यहाँ आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर आपका का वाला करेक्ट हो जाएगा, हरिवंश राय बच्चन। क्या हो जाएगा? हरिवंश राय बच्चन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कोई कथन सही है उसे पहचान कर लिखिए। तो पहला ऑप्शन है गोदान प्रेमचंद का प्रसिद्ध उपन्यास है, झांसी की रानी के लेखक निराला हैं, ममता जी ममता पंत जी का एक महाकाव्य है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल एक सुप्रसिद्ध कवि हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? गोदान जो उपन्यास है वो किसका है? वो मुंशी प्रेमचंद का है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो आपका ए वाला है वो करेक्ट हो जाएगा, गोदान प्रेमचंद का ही प्रसिद्ध उपन्यास है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री हमको देखने को मिलता है, प्रायश्चित के लेखक हैं। क्या कह रहे हैं? प्रायश्चित कहानी के लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी, मैथिली शरण गुप्त, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा। तो प्रायश्चित कहानी के लेखक कौन हैं? जयशंकर प्रसाद हैं। कौन हैं? जयशंकर प्रसाद हैं। तो यहाँ आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? यहाँ पर आंसर गा वाला आपका करेक्ट हो जाएगा, जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, कलम का सिपाही किस विधा की रचना है? तो कलम का सिपाही किस विधा की रचना है? कहानी, उपन्यास, जीवनी, निबंध। तो कलम का सिपाही किस विधा की रचना है? तो कलम का सिपाही जीवनी विधा की रचना है। किसकी है? जीवनी विधा की रचना है। नेक्स्ट है, पंचांग दर्शन के रचनाकार कौन हैं? सदल मिश्र, मथुरानाथ शुक्ल, ईसाल खां, लल्लू लाल। तो पंचांग दर्शन के रचनाकार कौन है? मथुरानाथ शुक्ल हैं। कौन है? मथुरानाथ शुक्ल हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? खा वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, रीतकाल के वीर रस के प्रमुख कवि हैं। यहाँ पर ऑप्शन आपको दिया गया भूषण, देव, घनानंद बिहारी। तो रीतिकाल के वीर रस के प्रसिद्ध कवि कौन है? भूषण है। कौन है? भूषण। तो यहाँ पर आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर आपका का वाला करेक्ट हो जाएगा, भूषण। नेक्स्ट है, किस कवि को राष्ट्र कवि का सम्मान प्राप्त हुआ? भारतेंदु हरिश्चंद्र, मैथिली शरणगुप्त, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, गिरिजा कुमार माथुर। तो किस कवि को राष्ट्र कवि का सम्मान मिला था? तो वो मिला था मैथिली शरणगुप्त को। किसको मिला था? मैथिली शरणगुप्त को मिला था। तो यहाँ आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर खा वाला करेक्ट हो जाएगा, मैथिली शरणगुप्त। नेक्स्ट है, कठिन काव्य के प्रेत कहे जाते हैं। अघे, घनानंद, केशव, जायती, जायसी। तो कठिन काव्य के प्रेत कौन कहे जाते हैं? केशव कहे जाते हैं। कौन कहे जाते हैं? केशव। तो यहाँ पर आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। तो हिंदी का प्रथम काव्य क्या माना जाता है? पृथ्वीराज रासो माना जाता। क्या माना जाता है? पृथ्वीराज रासो माना जाता है। तो यहाँ आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? पृथ्वीराज रासो। नेक्स्ट है, राम की शक्ति पूजा के रचनाकार हैं। तो राम की शक्ति पूजा के रचनाकार कौन हैं? इसके रचनाकार हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं। कौन है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं। तो यहाँ आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो यहाँ आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? का वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है, आधुनिक काल की सीमा, समय सीमा है उन्नीस सौ उन्नीस से अड़तीस, उन्नीस सौ अठारह से उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ छत्तीस से उन्नीस सौ तैंतालीस तक, उन्नीस अठारह सौ अड़तालीस से अब तक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? अठारह सौ सैंतालीस से अब तक। यहाँ पर अठारह सौ तैंतालीस से अब तक हो जाएगा। तो यहाँ पर आंसर फोर्थ आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर घा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अनुचर शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है। तो अनुचर शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है? उपसर्ग क्या होते हैं? जो शब्द के अंत में लगते हैं। तो अनुचर, तो यहाँ पर क्या है? अनु क्या है? उपसर्ग है, और चर जो है अपना उसका एक अलग अर्थ है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो अनुचर शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग क्या हो जाएगा? अनु हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अनु, यानी खा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पीताम्बर में समास है। बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास, द्विगु समास। तो पीताम्बर में कौन सा समास है? तो पीताम्बर में बहुव्रीहि समास है। कौन सा है? बहुव्रीहि समास है। तो यहाँ पर आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर आंसर का आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, खीर का तत्सम रूप है। खीन, खीरा, क्षीर, ये सभी। तो खीर का तत्सम रूप क्या है? तो खीर का तत्सम रूप है क्षीर है। क्या है? क्षीर है। तो यहाँ आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? यहाँ ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, समुद्र शब्द का पर्यायवाची है। क्या है? समुद्र शब्द का पर्यायवाची है। तो यहाँ पर समुद्र शब्द का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? पारावर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पारावर। यहाँ पर ऑप्शन आपका का वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, तुभ्यम की विभक्ति एवं वचन है। तो तुभ्यम कैसा है? चतुर्थी विभक्ति एक वचन है। किसका है? चतुर्थी विभक्ति एक वचन। तो यानी कि ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा? गा वाला आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, रस के कितने अंग होते हैं? चार, आठ, पाँच, सात। तो रस के कितने अंग होते हैं? तो रस के टोटल चार अंग होते हैं। कितने अंग होते हैं? चार अंग होते हैं। तो यहाँ ऑप्शन का आपका करेक्ट हो जाएगा चार। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एटीन है, बिंद के वासी उदासी तपोव्रतधारी पंक्तियों में कौन सा रस है? तो यहाँ पर कौन सा रस है? तो यहाँ पर हास्य रस है। कौन सा रस है? हास्य रस है। तो यहाँ पर ऑप्शन क्या करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन आपका का वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, पीपर पात सरिस मंडोला में कौन सा अलंकार है? तो पीपर पात सरिस मंडोला में उपमा अलंकार है। कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार है। तो यहाँ पर आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? उपमा अलंकार। नेक्स्ट है, सोरठा के प्रथम एवं तृतीय चरण में कितना मात्राएँ होती हैं? तो सोरठा के प्रथम व तृतीय चरण में तेरह तेरह मात्राएँ होती हैं। कितनी कितनी मात्राएँ होती हैं? तेरह तेरह मात्राएँ होती हैं। तो यहाँ पर आंसर खा आपका करेक्ट हो जाता है। तो ये हमारे हो जाते हैं ट्वेंटी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो आपको एम आर सीट पर करने होंगे। अब हम लोग वर्णनात्मक प्रश्न पर चलते हैं जो आपको अपनी कॉपी में उत्तर पुस्तिका में लिखने होंगे। तो सबसे पहले नंबर क्वेश्चन पे हमको दो पद्यांश दिए जाते हैं। उन पद्यांश में आपको कोई एक पद्यांश करना होता है और उसके आपको मिलते हैं छः नंबर। कितने मिलते हैं? छः नंबर। उसमें आपको तीन क्वेश्चन दिए जाते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन कितने नंबर का होता है? दो नंबर का होता है। इस प्रकार छः नंबर का आपका पैराग्राफ हो जाता है।
ईर्ष्या का संबंध प्रतिद्वंद्विता से होता है क्योंकि भिखमंगा करोड़पति से ईर्ष्या नहीं करता है। तो यहाँ पर ईर्ष्या ईर्ष्या तू ना गई, यहाँ पर आपको ईर्ष्या क्या लिखा है? ईर्ष्या का संबंध प्रतिद्वंद्विता से होता है क्योंकि भिखमंगा करोड़पति से ईर्ष्या नहीं होता है, यह एक ऐसी बात है। यहाँ यह है चैप्टर से लिया गया है, ईर्ष्या तू ना गई मेरे मन से चैप्टर से लिया गया है। इसके बाद अथवा में आपको दूसरा पैराग्राफ दिया जाता है। अगर आपको वो पैराग्राफ नहीं आता है तो आप दूसरा पैराग्राफ कर सकते हैं। जो तरुण संसार के जीवन संग्राम से दूर है उन्हें संसार का चित्र बड़ा ही मनमोहक प्रतीत होता है। यहाँ पर आपको भी तीन क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। तीनों क्वेश्चंस आपको करने हैं, इसके मिलेंगे आपको छः नंबर। कितने मिलेंगे? छः नंबर। इसके बाद हमको इसी प्रकार पद्यांश आपके यानी कि जो आपका पद्य है उसे आपको एक पैराग्राफ, दो पैराग्राफ दिखते हैं। उस पैराग्राफ में अथवा में से आपको एक पैराग्राफ करना होता है, उसके मिलते हैं आपको छः नंबर। तो यहाँ पर युग युग का पौराणिक स्वप्न हुआ मानव का संभव समारंभ शुभ नए चंद्र का युग का भोबी दे गौरव। अथवा में आपको यहाँ पर दूसरा दिख जाता है। यहाँ पर आपको इनके तीन क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। प्रस्तुत पद्यांश का संदर्भ लिखिए। चंद्रयुग एवं युग युग में कौन सा अलंकार है? मानव का कौन सा स्वप्न साकार हुआ है? अथवा अगर आपको ये नहीं आता है तो आप दूसरा वाला कर सकते हैं। ऊधो मन्ना भय दस बीस एक छूटो सो गया श्याम संग को अवरोध ईश। तो यहाँ पर इसके भी आपको तीन क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। प्रस्तुत पद्यांश का संदर्भ लिखिए। श्री कृष्ण के बिना गोपियों की दशा कैसी हो गई है? श्री कृष्ण के सखा कौन है? तो इन दोनों में से आपको कोई एक करना है। क्या करना है? इन दोनों में से आपको कोई एक करना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री में हमको एक क्या दिया जाता है? संस्कृत गद्यांश दिया जाता है, जो आपका पाँच नंबर का होता है, जिसका आपको संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना होता है। क्या करना होता है? संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना होता है। तो यहाँ पर भी अथवा में आपको दो दिख जाते हैं। पहला आपको ये दिख रहा होगा, दूसरा अथवा में करके आपको ये दिख जाता है। दोनों में से आपको कोई एक ही करना है। क्या करना है? कोई एक ही करना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर पर आते हैं। दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक संदर्भ का सहित हिंदी अनुवाद कीजिए। यानी यहाँ पर आपको क्या होंगे, दो श्लोक दिए जाएंगे, उसमें से आपको कोई एक श्लोक का हिंदी के साथ संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना होगा। तो इसके मिलेंगे आपको पाँच नंबर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच के का पर आते हैं। अपने फलित खंडकाव्य के आधार पर तुमुल खंडकाव्य के प्रतिनायक का चरित्र चित्रण कीजिए। तुमुल खंडकाव्य के पंचम सर्ग तथा अष्टम सर्ग की युद्धासन सौमित्र की कथा वस्तु संक्षेप में लिखिए। तो यहाँ पर ये जिले बाय जिले बटा होता है, तो आपके जिले में जो होगा आपको वो करना होगा यहाँ पर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है, दिए गए लेखों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देती हुई उनकी प्रमुख, उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। जैसे यहाँ पर रामचंद्र शुक्ल, राजेंद्र प्रसाद, रामधारी सिंह दिनकर, ये तीन आपको यहाँ पर दिख जाते हैं। इनमें से किसी एक का आपको जीवन परिचय देना है।
इसके बाद इसी का खा हमको दिख जाता है, दिए गए कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी प्रमुख एक रचना का उल्लेख कीजिए। तुलसीदास, सुमित्रानंदन पंत, सुभद्रा कुमारी चौहान। क्या हो जाएगा? तुलसीदास, सुमित्रानंदन पंत, सुभद्रा कुमारी चौहान। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन हमको यहाँ पर दिख जाता है, अपनी पाठ्य पुस्तक में से कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पर आपको दिख जाता है, एक श्लोक आपको हंड्रेड परसेंट याद कर लेना, ये आपको दो नंबर में देखने को मिलता है। इसके बाद है निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं, संस्कृत में देने हैं। तृणात् बहुतरम किमस्ति, कवि कोकिलाम कथयति, चंद्रशेखरा शापितु नाम किम कथयत, सर्वेषु उत्तम धनम किम अस्ति। इसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन बचता है, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए, यानी कि आप किसी एक पर टॉपिक पर ऐसे लिखना है। राष्ट्रीय एकता, प्रदूषण और उसका प्रभाव, कुसंग का ज्वर भयानक होता है, विज्ञान के चमत्कार। तो इस पर आपको यहाँ पर चार दिखते हैं, उनमें से चार में से आपको कोई एक ही इसमें करना रहेगा और इसके मिलेंगे आपको नौ नंबर। कितने मिलेंगे? नौ नंबर। तो ये आपका क्लास टेंथ का प्री बोर्ड का क्वेश्चन पेपर था जो हमने आपके साथ साझा किया। ये क्वेश्चन पर आपकी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आपको इसको ज़रूर ऐसा ही क्वेश्चन पेपर आपको याद कर लेना है। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।